जय महाकाली मित्रों। मित्रों, कई व्यक्तियों का प्रश्न था कि गुरुजी हमारे घर परिवार में नेगेटिव ऊर्जा बहुत ज़्यादा हो गई है और हम कई भक्तों पे घूम लिए, कई तांत्रिकों पे घूम लिए, कई साधु संतों को दिखा लिया, घर में पूजा पाठ करवा के भी देख ली, खुद भी पूजा पाठ करके देख ली, लेकिन हमारे घर में तंत्र इतना ज़बरदस्त करा हुआ है कि ये हटने का नाम नहीं ले रहा या कोई हमारे पीछे पड़ा हुआ है। तो देखो, अगर आप शुरुआत से रेगुलर पूजा पाठ करते रहते तो आपके ऊपर कभी भी तंत्र होता ही नहीं। और अगर तंत्र हो भी गया है तो मैं आज आपको इस वीडियो में एक ऐसा सटीक उपाय बता दूंगा जिसे करने के बाद वो तंत्र भी हट जाएगा। अगर किसी भूत प्रेत की सवारी आपके घर में किसी सदस्य के ऊपर आती है या चौकी छोड़ी हुई है किसी ने माता काली की, माता काली की सवारी आके खेलती है और घर में बहुत ज़्यादा अनिष्ट करती है, या मसान की सवारी है, मसानी की सवारी है, कोई भी बड़ी से बड़ी शक्ति हो आपके घर परिवार में, वो इस उपाय से तुरंत ही हट जाएगी। एक व्यक्ति का व्हाट्सएप पर ऐसा मैसेज भी था कि गुरुजी हमारे घर परिवार में पहले धन बहुत ज़्यादा आता था, हमारा बिजनेस जो है बहुत ही अच्छा चल रहा था, लेकिन कुछ टाइम से हमारे ऊपर किसी ने तंत्र करा और उस व्यक्ति को हम जानते भी हैं जो हमारे ऊपर तंत्र करता है और वो आज भी हमारे ऊपर तंत्र कर रहा है। आज गुरुजी ऐसा टाइम आ गया है कि हमारे घर में धन बहुत मुश्किल से आता है और आता है तो टिकता नहीं है, बहुत मेहनत करते हैं फिर भी धन आता नहीं है, और अगर आएगा तो वह कहीं ना कहीं पे खर्च हो जाएगा, हमारे घर में टिकेगा नहीं। पहले बहुत ज़्यादा टिका रहता था, हमारे घर में एक एक दो दो लाख की गड्डियाँ ऐसी पड़ी रहती थी, लेकिन तंत्र होने के बाद एक डेढ़ साल में ही हमारा बिजनेस और हमारा घर परिवार भी खत्म होने को आ रहा है। ऐसा कर दिया है किसी ने। हमने बहुत ज़्यादा पूजा पाठ करवा के देख ली, लेकिन आज तक हमें बिल्कुल भी आराम नहीं मिला और हम डूबते ही जा रहे हैं। इसीलिए कहते हैं पूजा पाठ, जप तप या किसी गुरु की शरण में हमेशा बैठे रहना चाहिए, गुरु हमेशा बनाना चाहिए। लेकिन अगर आप इस चक्कर में फंस गए हैं, तंत्र विद्या किसी ने आपके ऊपर कर दी है, तो हमारे चैनल पर कई वीडियो हैं ऐसी जो तंत्र काटने के लिए हमने मंत्र भी दे रखे हैं, उपाय भी दे रखे हैं। और आज भी मैं उपाय जो देने जा रहा हूं, इस उपाय को लगातार पांच बार करें। अगर पांच बारी में ना उतरे तो पांच बार और करें, दोबारा कर दे। दस बारी में आपके ऊपर से तंत्र हट जाएगा और धन की प्राप्ति होने लग जाएगी।
अव्वल तो पांच बारी में ही हो जाता है, लेकिन कई बार ऐसा होता है कि जिस घर में पूजा पाठ बिल्कुल भी कभी किसी ने करी ही नहीं है और उसके ऊपर तंत्र करा गया है, तो उस घर में हर एक व्यक्ति के शरीर में नेगेटिव ऊर्जा अपना घर बना लेती है। और फिर वो व्यक्ति जब उपाय करता है तो पांच बार जब वो उपाय करेगा, लगातार पाँच दिन या पांच शनिवार करेगा, तो उसके पास ऊर्जा एकत्रित होना शुरू होगी धीरे धीरे। पहले नकारात्मक ऊर्जा को वो धीरे धीरे काटेगी और पांच बारी में अगर उसके ऊपर से पूर्ण रूप से नकारात्मक ऊर्जा नहीं जाती है तो वो इसी उपाय को अगले महीने कर दे, बेशक थोड़ा गैप लेके कर दे, इसी उपाय को पांच बार और दोहरा दे। तो इससे क्या होगा, अगर कोई तांत्रिक भगत या कोई भी बड़ी से बड़ी शक्ति आपके ऊपर है या कोई पीछे भी पड़ा हुआ है, तो अगर आप ये उपाय पांच पांच बार जब तक वो व्यक्ति कर रहा है आपके ऊपर, या कोई बड़ी शक्ति है या नकारात्मक शक्ति आपके घर में बैठी हुई है, आप भी अगर उपाय करते रहेंगे तो ये उपाय की शक्ति आपके घर परिवार में से नकारात्मक ऊर्जा को तो हटाएगी ही, पूर्ण रूप से खत्म कर देगी। लेकिन अगर कोई तांत्रिक भगत आपके पीछे पड़ा हुआ है जो कि बार-बार आपके घर का अनिष्ट करता जा रहा है, उसका भी सर्वनाश कर देगी। इस उपाय की ऊर्जा उस तांत्रिक भगत का भी सर्वनाश कर देगी अगर वो आपके पीछे पड़ा हुआ है तो उसका पूर्ण रूप से खात्मा हो जाएगा, विनाश कर देगी उसका। क्योंकि ये जो मैं उपाय बताने जा रहा हूं आपको, ये उपाय हमने करके देखा हुआ है। इसकी ऊर्जा जो है तीव्र गति से जो साधक करता है इस उपाय को, उसको खुद महसूस होने लग जाती है इसकी उपाय, इसकी ऊर्जा उस साधक को खुद महसूस होती है। और जब वो उपाय करता है तो उसको सपने के माध्यम से सब कुछ दिखना चालू हो जाता है कि कौन व्यक्ति है जो आपके ऊपर तंत्र कर रहा है या कोई नकारात्मक ऊर्जा आपके घर में बैठी हुई है, भूत प्रेत जिन मसान डाकनी शाकनी अगर आपके घर परिवार में बैठी हुई है जो आपके घर परिवार को दीमक की तरह खाती जा रही है और आपको जीवन में आगे नहीं बढ़ने दे रही, तो उसको भी सपने के माध्यम से आपको माता रानी दिखा देगी। तो चलिए वीडियो में चलते हैं। आपको करना क्या है, सामग्री क्या-क्या लगेगी इसमें। देखो वैसे तो बहुत ही ज़्यादा सरल उपाय है, कोई भी व्यक्ति इसको कर सकता है, स्त्री हो चाहे पुरुष हो, कोई भी व्यक्ति इस उपाय को कर सकता है। सामग्री सुन लो, एक नींबू चाहिए आपको और एक काली चुन्नी बड़ी और एक 108 नींबू की माला आपको खुद अपने घर में बनानी है। नींबू की माला जो है आपको कलावे में परोनी है और हर एक नींबू के ऊपर सिंदूर का तिलक लगा होना चाहिए। और इस सामग्री को, जो मैं सामग्री इसमें बता रहा हूँ, इसको अपने घर परिवार पर से क्लॉकवाइज उतार लेना है सात बार। इसके अतिरिक्त आपको और कुछ भी नहीं चाहिए। माता काली के किसी भी सिद्ध स्थान पर जहाँ पे माता रानी की रेगुलर सुबह शाम पूजा पाठ होती हो, माता रानी का चिराग जलता हो, वहाँ पे आप इस उपाय को करें। अपने घर से लेके निकले और सीधा माता के मंदिर में जाके पंडित जी के हाथों द्वारा चढ़वा दें और पंडित जी के पैर छू के आशीर्वाद लें, उनको दक्षिणा देकर माता रानी को बुलाकर ले आएं। वहां पे माता रानी से प्रार्थना करें कि माता रानी हमारे ऊपर ये ये समस्या है, इस परेशानी को हमसे दूर करो माता रानी। वहां पे माता रानी से खूब प्रार्थना करके आप सीधा घर पर आ जाएं। इतना सा करना है बस आपको। पांच बार लगातार करो आप। अगर पांच बारी में नहीं होता तो आप पांच बार और दोहरा दो इसी चीज को। आपने सुना होगा एक कहावत है कि लोहे को लोहा काटता है, तो मैं आज आपको बता रहा हूं कि लोहे को लक्कड़ भी काट सकती है। अब कैसे काटेगी लक्कड़? अगर हम उस लक्कड़ को लोहे पे मारते ही रहेंगे, मारते ही रहेंगे, एक साल मारेंगे, दो साल मारेंगे, एक ही जगह पे अगर हम मारते रहेंगे तो वो जो लोहा है कभी ना कभी ऐसा टाइम आएगा कि टूटेगा जरूर। इसीलिए एक ही उपाय को आप बार-बार करते रहो, जब तक आपके ऊपर से समस्या का समाधान नहीं हो जाता आप इस उपाय को करते रहो। इसकी ऊर्जा आपके पास इतनी एकत्रित हो जाएगी, अव्वल तो पांच बारी में आपको चमत्कार दिख जाएगा। अगर पांच बारी में आपको नहीं दिखता है तो आप दस बार जरूर करें, पांच बार और दोहरा दें। किसी एक चीज को हमेशा पकड़ के चलो, ऊर्जा उसी में ही आएगी, ठीक है ना। इसकी ऊर्जा इतनी भयंकर है, इतनी तीव्र गति से आती है कि जो व्यक्ति अगर आपके ऊपर कोई तंत्र कर रहा है तो उसका पूर्ण रूप से विनाश कर देगी माता रानी। इस उपाय को आप पकड़ लो, सर्वश्रेष्ठ उपाय है ये जो मैंने आपको बताया है। हमने करके देखा है अपने साथ, इसीलिए हम आपको बता रहे हैं, क्योंकि लोगों के मैसेज भी ऐसे ऐसे थे कि गुरुजी कई सालों से, दस साल हो गए, पंद्रह साल हो गए, आज तक हम उभर नहीं पाए इस चीज़ से। इसीलिए मैंने आपको ये उपाय बता दिया।
इस उपाय को जो भी व्यक्ति करेगा वो कमेंट में हमें जरूर बताएगा कि गुरुजी आपने बहुत ही ज़्यादा सटीक उपाय हमें बता दिया। जिस बीमारी से, जिस समस्या से हम आज तक नहीं निकल पाए, हम भक्तों पे घूमते रहे, उससे इस आपके इस उपाय से हम बहुत ही आसानी से निकल गए, क्योंकि इसमें सामग्री भी बहुत कम है। देखो, माता रानी को सिर्फ एक लौंग बतासा चाहिए। अगर आप उस लौंग बतासे को रेगुलर माता रानी के लिए लेके जाते रहेंगे तो उस लौंग बतासे पे भी माता रानी मान जाएगी और आपके कार्य करना शुरू कर देगी। ठीक है ना? तो आपको क्या करना है, एक नींबू, एक नींबू की माला, 108 नींबू की माला होनी चाहिए और एक काली चुन्नी, ये आपको लेके जाना है सिर्फ, आपका कार्य हो जाएगा। 5 बारी में नहीं होगा तो 10 बारी में 101% होगा। ठीक है ना? इस उपाय को करो और इससे खूब लाभ लो। और मैं तो कहता हूं कि जीवन भर के लिए आप इस उपाय को अपने पास, अपने दिल में समाहित करके रखो, ताकि आपको फ्यूचर में भी कोई मुसीबत दिखे, कोई समस्या दिखे, कोई आपके ऊपर तंत्र करता है तो आप इस उपाय को दोबारा से दोहरा सकें। ठीक है ना? आशा करता हूं आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। मैं माता काली और गुरु गोरखनाथ से प्रार्थना करूंगा कि आपको इस उपाय में सफलता का आशीर्वाद दे। मिलते हैं अगली जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय महाकाली, जय महाकाली, जय महाकाली।